So hey guys welcome back to again my channel. तो आज हम जानने वाले हैं कि आप अपने WhatsApp को laptop में कैसे चला सकते हो। जैसे कि हमको बहुत सारे काम होते हैं, जैसे प्रिंटिंग हो गया या कोई डॉक्यूमेंट का, का सामान हो गया, तो हमको मतलब मोबाइल से ट्रांसफ़र करना पड़ता है laptop में। लेकिन आप अपना WhatsApp laptop में ही चला के इसमें बहुत ही आसानी से अपना डॉक्यूमेंट एक झटके में आप प्रिंट कर सकते हो, स्कैन कर सकते हो, जो भी करना है आप laptop में ही डाउनलोड कर सकते हो और WhatsApp चला सकते हो, चैट भी कर सकते हो। सो, इसको करने के लिए बहुत ही आसान तरीका है जो मैं आज आपको बताने वाला हूँ। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आपके पास अगर विंडो 11 होगा तो इसमें आपको <clears throat> यहाँ पे जाना पड़ेगा। ये माइक्रोसॉफ्ट का ऑफिशियल ये है, लाइक प्ले स्टोर टाइप है ये। यहाँ पे जाके आपको WhatsApp लिखना पड़ेगा। जैसे कि देख सकते हो यहाँ पे WhatsApp आ गया, इस पर क्लिक करना है। और यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे कि मेरे में डाउनलोड है तो यहाँ पे ओपन का वो आ रहा है यहाँ पे सिंबल, तो यहाँ से हम सिंपली कट कर देते हैं। और अगर आपका डाउनलोड हो गया है तो आपका ये मेन्यू में जाना है और यहाँ पे देख सकते हो यहाँ पे WhatsApp है, तो इस पर क्लिक करना है। तो कुछ इस प्रकार का दिखेगा आपको वो ऐप खोलने के बाद। और दोस्तों हम बात करें विंडोज़ सेवन, एट जो टेन है, विंडो इलेवन के अलावा जो भी और कोई मतलब विंडोज़ है तो उसमें हम कैसे करेंगे। तो उसके लिए हमको यहाँ पे जैसे मतलब आप क्रोम पे जाओ, क्रोम पे जाने के बाद यहाँ पे लिखना है WhatsApp web, W H A. देखो पहले ही आ गया, पहले नंबर पे जो है उस पर हम क्लिक करेंगे और ये जो फर्स्ट लिंक है उस पर हम क्लिक करेंगे, W E B dot WhatsApp dot com, इस पर करेंगे। सो कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो इसके आगे क्या करना है वो मैं वीडियो के आगे बताता हूँ। तो अपना मोबाइल लेना है, मोबाइल में आपको सिंपली ओपन करना है अपना मोबाइल, और मोबाइल में जाने के बाद ये जो थ्री बटन दिख रहा है इस पर क्लिक करना है। थ्री बटन पे क्लिक करने के बाद हाँ, सेटिंग दिख रहा है, सेटिंग में जाना है, सॉरी सॉरी लिंक्ड डिवाइस में थर्ड नंबर जो ऑप्शन है लिंक डिवाइस, लिंक डिवाइस पे जाना है और इस पे लिंक डिवाइस लिखा हुआ है तो इस पे क्लिक करना है। यहाँ पे आपको पासवर्ड पूछेगा आपको सिक्योरिटी के कारण, तो आपको यहाँ पे खोल देना है। देखो ये बात, ये आ गया स्कैनर। तो ये जो हमको यहाँ पे स्कैनर दिख रहा है ये इससे हमको स्कैन करना है। देख सकते हो लॉगिन आ रहा है करके, स्कैन करते ही यहाँ पे लॉगिन हो जाएगा। <clears throat> देख सकते हो खुल गया है हमारा WhatsApp. जो इसमें रहेगा वही यहाँ पे खुल जाएगा। जैसे इसका हम WhatsApp खोलते हैं, देखो इसमें जो है यहाँ पे भी आ जाएगा सेम, आप देख सकते हो आ गया। यहाँ से आप किसी का भी मतलब खोल सकते हो और यहाँ से बहुत ही आसानी तरीके से डाउनलोड भी कर सकते हो, कुछ भी हो। सो गाइज आज के लिए इतना ही। अगर इसमें आप, आपको डाउनलोड करने का या फिर आपको प्रिंटिंग करने का सीखना है, कहाँ पे डाउनलोड होता है, कहाँ से आप डाउनलोड जान सकते हो, अगर उसमें आपको कोई ऐसा मतलब परेशानी हो रही है तो आप मुझे कमेंट में कमेंट करके बता दीजिए, तो हम उसके लिए एक अलग से वीडियो बना के लेके आऊँगा। सो आज के लिए इतना ही। अगर आपको पसंद आया हमारा वीडियो तो आप लाइक कर सकते हो, सब्सक्राइब कर सकते हो। Thank you.